मैडम, मेरे पेट पे बहुत काले काले दाग बन गए हैं, ये कैसे ठीक होंगे? क्या बच्चा होने के बाद ठीक हो जाएंगे? मैडम, मेरे प्राइवेट पार्ट्स जो है, विजाइना के आसपास जो स्किन है, थाइज है, वो बहुत डार्क हो गए, मेरे आर्म पिट्स बहुत डार्क हो गए, यानी कि बगल बहुत काली हो गई है। मैं क्या करूँ? मैं इतना रगड़ती हूँ, इतना बेसन लगाती हूँ, इतना हल्दी लगाती हूँ, तो भी कुछ नहीं हो रहा है, और ज़्यादा डार्क हो रहे हैं, इतना नींबू भी लगा रही हूँ। बहुत से लोग होते हैं जिनको यहाँ पीछे जो नेक है, जो मोटे लोग होते हैं जिनकी स्किन ऐसे दबी हुई होती है, उनके पीछे काले काले धब्बे होते हैं, या फिर जिनकी ब्रेस्ट बहुत हैवी होती है और जिनको शुगर की प्रॉब्लम है या नहीं भी है, उनके ब्रेस्ट को अगर आप लिफ्ट करेंगे तो उसके नीचे की स्किन बिल्कुल काली होती है। इसका रीज़न क्या है? वेल, इसके रीज़न बहुत सारे हैं और ये बड़ा ही कॉमन टॉपिक है, गायनिक्स के पास शायद ना आए, बट स्किन डॉक्टर्स इससे बहुत डील करते हैं। इसका जो मेन मेडिकल कॉज है वो है शुगर, हाई शुगर और एकेंथोसिस नाइग्रिकन्स, ये दोनों साथ साथ चलते हैं। यानी कि बॉडी के अंदर शुगर का लेवल ज़्यादा है तो जो आपका जो मेलेनिन बनता है, जो स्किन पिगमेंट है, वो ज़्यादा बनता है और जितने भी स्किन फोल्ड्स हैं वहाँ पर डार्कनेस ज़्यादा होती है, क्योंकि मेलेनिन जो सेल्स होते हैं वो वहाँ जाके जम जाते हैं। एकेंथोसिस नाइग्रिकन्स एक ऐसी बीमारी है जिसमें जितने भी फोल्ड्स हैं स्किन के, यानी कि जहाँ जहाँ आपकी स्किन दब रही है, या तो ये वाला एरिया क्योंकि हमेशा ऐसे दबा हुआ रहता है, या फिर ब्रेस्ट के नीचे, या फिर स्किन के फोल्ड्स जो नेक पे होते हैं मोटे लोगों के, या फिर जो ग्रोइन वाला एरिया है विजाइना और उसके आसपास का, इवन मेल्स में जो फोल्ड्स होते हैं थाइस के, वहाँ पर डार्कनेस होती है। डार्कनेस को कम करने के लिए कुछ रेमेडीज़ हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो किसी काम की भी नहीं है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो धीरे धीरे रिजल्ट लाती हैं। अब पहली बात, अगर आपको शुगर नहीं है, एकेंथोसिस नाइग्रिकन्स नहीं है, तो फिर ये क्यों हो रहा है? वेल, या तो ये जेनेटिक है, यानी कि आपकी मम्मी को था, आपके पापा को था, तो उनसे आपको आ गया है। बहुत से लोगों के बटक्स यानी कि बम्प्स जो है वो भी थोड़े डार्क होते हैं, स्किन पैची होती है, तो patchy skin and dark skin अगर जेनेटिक है उसका कुछ नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताया, प्रेगनेंसी में पेशेंट्स क्यों बोलते हैं कि मैडम मेरी स्किन डार्क हो रही है, मेरी चेहरा भी डार्क हो रहा है, मेरे पेट पे जो दाग है वो भी एकदम काले काले हो गए, क्योंकि ये हार्मोनल बहुत ज़्यादा इसका कॉज है। जब प्यूबर्टी में, यानी कि जब बच्ची तेरह चौदह साल की पहुंचती है, उस समय सडनली हार्मोन्स का गश होता है, तो जब हार्मोन्स एकदम से राइज करते हैं तो आपके मेलानिन सिक्रेटिंग सेल्स ज़्यादा बनते हैं, और ये ज़्यादातर एशियन पॉपुलेशन में है, यानी कि हम लोग जो ब्राउन स्किन वाले हैं उनमें ज़्यादा दिखता है। अब एक तरह से ये जो मेलानिन पिगमेंट है ये आपकी स्किन को टैनिंग से बचाता है, यानी ये जो सन की जो रेज होती है उसमें अल्ट्रा वायलेट रेज होती है, उससे आपको बचाता है। इसीलिए हम लोगों को जो डार्क स्किन वाले लोग हैं उनको सनबर्न्स कम होते हैं। जो गोरे लोग हैं उनमें ये पिगमेंट नहीं होता है, वो दिखते तो गोरे हैं, अच्छे हैं, लेकिन उनको सनबर्न जल्दी होता है। और हमारी कंट्री में सब गोरा दिखना चाहते हैं, तो हम वाइट स्किन की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं जो फोल्ड्स में स्किन डार्क हो गई है, जो अजीब सी फीलिंग देती है। आप स्लीवलेस कपड़े नहीं पहन सकते, आप स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहनने में शर्माते हो, आपको अजीब सा लगता है आपके नेक के पीछे काला काला है, या फिर आपको ऐसे हाथ ऐसे खोलने से डार्क डार्क दिखते हैं पैचेस, तो वो गंदा लगता है।
तो एक तो हो गया जेनेटिक, जिसका हम कुछ कर नहीं सकते। एक हो गया हार्मोनल, जब जब हार्मोन्स का गश होगा प्रेगनेंसी में या प्यूबर्टी में तो स्किन डार्क होगी। तीसरा होता है आपकी लाइफस्टाइल। आप बहुत टाइट कपड़े पहनते हैं तो आपकी जो स्किन है, जैसे टाइट जीन्स पहन ली तो जो ग्रोइन वाला एरिया है, जो थाइस, अपर थाइस का एरिया है, वो पूरे टाइम दबा हुआ रहेगा। ऑलरेडी वो फोल्ड्स में है, अब वो दबा हुआ रहेगा, आप पूरे दिन काम कर रहे हैं, मॉइस्चर है, पसीना है, और बाई चांस आपकी स्किन अगर ऑयली है, ड्राई नहीं है, तो और ज़्यादा ऑयल निकलेगा और ज़्यादा पसीना आएगा, इसकी वजह से वहाँ बैक्टीरिया ग्रो करेगा, वहाँ पर आपको इचिंग होगी, वहाँ आपको इन्फेक्शन होगा, इचिंग से स्किन और ज़्यादा डार्क होगी। तो बेसिकली जब आप बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहनते हैं, आर्मपिट्स में भी यही प्रॉब्लम है, जो बगल होती है अगर आप उसको क्लीन नहीं रखेंगे, एरेशन नहीं मिलेगा, टाइट कपड़े पहनेंगे, साथ ही में अगर आपने सिंथेटिक कपड़े पहन लिए, सिंथेटिक कपड़ों में पोर्स बहुत छोटे होते हैं, जो छेद होते हैं बहुत छोटे होते हैं। कॉटन के कपड़े जो हम समर्स में पहनते हैं, कॉटन क्यों पहनते हैं समर्स में? क्योंकि कॉटन के जो फाइबर्स हैं उनमें बीच में छेद बहुत होते हैं, तो अच्छे से हवा अंदर बाहर होती है। तो जब एरेशन होता है तो स्किन हेल्दी रहती है, राइट। तो अगर आप सिंथेटिक कपड़े, टाइट जीन्स, टाइट कपड़े ऐसे पहनेंगे जिससे आपको बहुत ज़्यादा पसीना, मॉइस्चर आ रहा है, तो आपके एरियाज डार्क होने शुरू हो जाएंगे, स्पेशली क्योंकि एक्सपोज्ड नहीं है, इनको एयर मिल ही नहीं रही है, ये दबे हुए हैं। फोल्ड्स की जो स्किन होती है वो जनरली स्किन फ्रिक्शन में रहती है। फ्रिक्शन समझते हैं आप, यानी कि दो चीज़ें आपस में रगड़ खाना। तो जितने भी फोल्ड्स हैं उसमें क्यों इतनी प्रॉब्लम होती है, क्यों सबसे ज़्यादा इचिंग वहीं होती है? एक तो मैंने आपको बता दिया कि वहाँ पर एरेशन नहीं होता। सेकेंडली क्योंकि स्किन आपस में रगड़ रही है तो रगड़ खाएगी तो ड्राइनेस होगी, उसके बाद वहाँ पर कुछ ना कुछ मॉइस्चर जम जाएगा और उसके बाद आपको इचिंग शुरू हो जाएगी। तो फ्रिक्शन की वजह से, इसलिए कहते हैं ना इंटरकोर्स के बाद जब लड़कियों की शादी होती है उस समय जो विजाइनल एरिया होता है वो इतना डार्क नहीं होता। सिमिलरली मेल्स का जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं वो इतने डार्क नहीं होते, but because of regular intercourse जब आपकी शादी हो जाती है तो फ्रिक्शन की वजह से वो वाले एरियाज डार्क होने शुरू हो जाते हैं। तो फ्रिक्शन भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस वजह से स्किन के फोल्ड्स डार्क होने शुरू हो जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा बहुत से लोग जो डेस्क पे काम करते हैं, जिनका हाथ ऐसे टेबल पे रहता है, उनकी ये वाला एरिया डार्क होना शुरू हो जाता है, क्योंकि पूरे टाइम हाथ डेस्क पे रहता है, पूरे टाइम फ्रिक्शन में रहता है, वो लिखते रहते हैं लिखते रहते हैं, तो ये वाला एरिया हमेशा रगड़ खाता है टेबल पे, चाहे वो कांच की टेबल हो चाहे वो लकड़ी की टेबल हो, तो ये वाला एरिया डार्क हो जाता है। अगेन फ्रिक्शन, तो जब स्किन पे बहुत ज़्यादा डैमेज होगा, सेल्स डैमेज होंगे, तो वहाँ पर डार्कनेस होगी। कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में जो कि जैसे फॉर एग्जांपल पाउडर्स, जो टैल्कम पाउडर्स होते हैं उसमें लेड होता है। लेड एक तरह का ब्लैकनिंग वो है, मिनरल है जो कि पेंसिल्स में भी यूज़ होता है। आपने देखा होगा लेड पेंसिल्स आती हैं। तो अगर उस लेड को टैल्कम पाउडर में डालेंगे और लोगों को टैल्कम पाउडर लगाने की आदत है, स्पेशली आर्म पिट्स पे, ग्रोइन में, थाइज वाले एरिया में, तो वहाँ पर डार्कनेस आएगी क्योंकि वो मिनरल उसको डार्क करेगा। साथ ही कुछ परफ्यूम्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से आपकी स्किन डार्क हो सकती है। तो आप जब भी कुछ खरीदें तो आप इंग्रेडिएंट्स देखें उसके अंदर क्या है। तो आज का वीडियो में मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ। रेमेडी में जो जो मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई उनको कम करना है। एरेशन करिए, अपने आप को क्लीन रखिए। आपको लगता है पूरे दिन थक कर काम करके आए, घर आते एकदम अपने आप को साफ़ करें। जितने भी आपके फोल्ड्स हैं स्किन के, जहाँ मॉइस्चर पसीना ज़्यादा है, उसको क्लीन करें। उसके एकदम खुले खुले ढीले ढीले कपड़े पहने, ठीक है। अगर विंटर्स हैं, आप उसको खुला नहीं छोड़ पा रहे, पंखा चला के नहीं बैठ पा रहे, तो फिर कोई बात नहीं, आप लूज़ कपड़े पहनिए। और समर्स हैं तो बेस्ट है आप ऐसे कपड़े पहनिए कि इस स्किन को भी एयर मिले, इसको भी हेल्दी एक एटमॉस्फेयर मिले, जिससे इसे डार्कनेस कम होगी। अगर आप कोई मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं जिसकी वजह से आपको लग रहा है बहुत पसीना आता है, तो उसको यूज़ करना बंद कर दीजिए। स्किन को बिल्कुल ड्राई रखिए। फिर आते हैं प्रॉपर रेमेडी। अब आपने ये सब कर लिया लेकिन स्किन तो डार्क हो चुकी है, फिर क्या करेंगे? तो आज मैं आपको ऐस, ऐसा प्रोडक्ट बताऊंगी जिसमें हल्दी और कुकुम्बर और ये सारे जो आलू ये सब जो आप लगाते हैं ना स्किन को लाइट करने के लिए, इन सब का एक मिक्सचर है। साथ में एलोवेरा है, कोई भी पैराबेन नहीं है, कोई सल्फेट नहीं है, कोई केमिकल नहीं है जो आपकी स्किन को इरिटेट करे, और ईजिली आप इसको पर्स में डाल के ले जा सकते हैं और कहीं भी जहां भी आप जा रहे हैं टॉयलेट में जाके इसको लगा सकते हैं। ये है वो प्रोडक्ट जिसकी मैं बात कर रही थी। इसका नाम है एक्सपोज्ड। एक्सपोज यानी कि वो एरियाज जो एक्सपोज नहीं होते हैं जिस वजह से वो डार्क हो जाते हैं, तो एक्सपोजर बहुत ज़रूरी है। इसमें क्लियरली लिखा है अंडर आर्म्स यानी कि बगल और इंटीमेट एरियाज यानी कि प्राइवेट पार्ट्स। साथ ही इसमें यह भी लिखा है कि आप अपने घुटनों के पीछे वाला जो एरिया है वो भी डार्क हो जाता है क्योंकि वो दबे हुए रहते हैं। सिमिलरली आपकी एल्बोज ये वाला जो एरिया ये दबा हुआ रहता है। अब इसमें क्या क्या है, जैसे कि मैंने बताया इसमें खीरा है, कुकुम्बर, एलोवेरा है जो स्किन में बिल्कुल भी इचिंग नहीं होने देगा। तरह तरह के ऑयल्स हैं जैसे कि ओलिव ऑयल है, coconut oil है, सनफ्लावर ऑयल है। तो पहली बात तो ऑयल्स हैं, आपको लगेगा आपकी स्किन में तो सही है लेकिन आपके कपड़े ख़राब हो जाएंगे, कपड़ों को ये स्टेन नहीं करता। आपको अपने एरिया को पूरी तरह से क्लीन करना है, अच्छे से उसको ड्राई करना है और उसके बाद इस क्रीम को मसाज करना है। मसाज करने के बाद दो मिनट रुको, जब वो पूरी एब्जॉर्ब हो जाए तब आप कपड़े पहन लो। तो इसमें खीरा है, इसमें एलोवेरा है, इसमें तुलसी है। तुलसी क्या करती है, एक तरह से एंटीसेप्टिक है, तो आपके अगर लोकल कोई इन्फेक्शन है जिस वजह से आपके डार्कनिंग हो रही है तो उसको कम करेगी, ठीक है। साथ ही में इसमें लेमन भी है यानी कि नींबू भी है, तो हल्का सा हो सकता है जहां आपके कट्स लगे हुए हो हल्का सा जलन हो सकती है, बट ज़्यादा नहीं होगी क्योंकि एलोवेरा भी है साथ में। और इसमें टी ट्री ऑयल है। टी ट्री ऑयल यानी कि जो पेड़ से ऑयल निकलता है, कई बार बहुत से प्रोडक्ट्स जो स्किन ब्राइटनिंग के होते हैं उसमें टी ट्री ऑयल होता है जो पिगमेंटेशन कम करते हैं। तो ये इसके फ़ायदे हैं। बिल्कुल भी कोई सल्फेट पैराबेन नहीं है। धीरे धीरे आपको रिजल्ट मिलेगा, एकदम से रिजल्ट नहीं आएगा। इसको आप अपने पर्स में रखिए, लाइक अ रेगुलर क्रीम जो आप अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाते हैं उस तरह से इसको यूज़ करिए। इसको ख़रीदने का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप यूज़ करिए, मुझे बताइए इसका रिजल्ट आया कि नहीं। अगर रिजल्ट नहीं भी आएगा तो नुकसान नहीं करेगा, एटलीस्ट वहाँ की स्किन को ड्राइनेस से बचाएगा और सपल करेगा, हेल्दी करेगा। सो गाइज, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और मुझे बताइएगा इस प्रोडक्ट को आपको यूज़ करके कैसा लगा।